Hello everyone, welcome to the study with Mayank. मैं हूं आपका मयंक। हम लोग आज से यहां पर यूपीपीएससी पीसीएस परीक्षा के लिए प्रीवियस ईयर के पॉलिटी क्वेश्चन की सीरीज स्टार्ट कर रहे हैं। आज हम लोगों ने यहाँ पर UPPSC Prelims 2012 का पेपर उठाया है। हम लोग इससे संबंधित प्रश्नों को यहाँ पर देखेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। देखते हैं हमें क्या क्या डिस्कस करना है यहाँ पर। पहला प्रश्न है, भारतीय संसद में निम्नलिखित में से कौन शामिल है? लोकसभा एवं राज्यसभा, लोकसभा राज्यसभा एवं प्रधानमंत्री, लोकसभा के अध्यक्ष एवं लोकसभा, राष्ट्रपति एवं दोनों सदन। संविधान के अनुच्छेद उनासी के अंतर्गत उनासी में यह कहा गया है कि संसद जो है राष्ट्रपति और दोनों सदनों से मिलकर बनेगी। तो राष्ट्रपति और दोनों सदन, जिसमें कि लोकसभा और राज्यसभा आ जाते हैं, इन दोनों से मिलकर संसद का निर्माण होता है। तो यहां पर आपका सही आंसर होगा डी वाला। दूसरा प्रश्न है, लोकसभा और राज्यसभा की संयुक्त बैठक किसके द्वारा आहूत की जाती है? राष्ट्रपति द्वारा, लोकसभा के अध्यक्ष द्वारा, संसद द्वारा, राज्यसभा के सभापति द्वारा। देखिए, ये प्रश्न काफी ज्यादा महत्वपूर्ण है और कई बार बच्चे यहाँ पर कंफ्यूज हो जाते हैं कि आहूत कौन करता है और अध्यक्षता कौन करता है इस बैठक की। कई बार क्या है, कई बार राष्ट्रीय विषयों को लेकर दोनों सदनों के बीच में गतिरोध होता है और कोई राष्ट्रीय विषय का जो विधेयक है वो इतना ज़्यादा महत्वपूर्ण होता है कि उसको पारित होना आवश्यक है। तो ऐसे में जिसकी भी सरकार होती है, जिस पार्टी की सरकार होती है, वो राष्ट्रपति से गुजारिश करता है कि दोनों सदनों की संयुक्त बैठक करवाई जाए। तो ऐसे में राष्ट्रपति जो है संविधान के आर्टिकल 108 के तहत दोनों सदनों की संयुक्त बैठक आहूत करवाता है, जिसकी अध्यक्षता जो है संविधान के अनुच्छेद 118(4 के तहत लोकसभा का अध्यक्ष करता है। तो यहां पर आपका सही आंसर होगा ए वाला। तीसरा प्रश्न है, धन विधेयक कहां पुनर्स्थापित किया जाता है? लोकसभा में, राज्यसभा में, दोनों सदनों की संयुक्त बैठक में या उपरोक्त में से कहीं नहीं। संविधान के अनुच्छेद 109(1 के तहत धन विधेयक राज्यसभा में पुनर्स्थापित नहीं किया जा सकता है या केवल लोकसभा में ही पुनर्स्थापित किया जा सकता है। तो यहां पर आपका सही आंसर होगा ए वाला। चौथा प्रश्न है, भारत के निम्नलिखित राष्ट्रपतियों में से कौन ट्रेड यूनियन आंदोलन से संबद्ध रहा है? B V Giri, N Sanjiva Reddy, K R Narayan, Zakir Hussain. देखिए, भारत के चौथे राष्ट्रपति बीबी गिरी ये ट्रेड यूनियन आंदोलन से संबद्ध रहे हैं और ये दो बार एटक के अध्यक्ष भी रह चुके हैं। एटक की फुल फॉर्म आपको पता होगी, All India Trade Union Congress. तो ये दो बार जो है एटक के अध्यक्ष भी रह चुके थे। तो यहाँ पर आपका सही आंसर है ए वाला।
पांचवा प्रश्न है, उत्तर प्रदेश में पंचायती राज संस्थाओं में महिलाओं के लिए आरक्षित स्थानों की संख्या कितनी है? कुल स्थानों का एक तिहाई, महिलाओं की आबादी के अनुपात में कुल स्थानों का एक चौथाई, परिस्थितियों की आवश्यकता अनुसार। देखिए, जैसा कि आप लोग जानते हैं, भारत में तिहत्तरवें संविधान संशोधन अधिनियम के द्वारा पंचायती राज व्यवस्था का प्रावधान किया गया है। तो तिहत्तरवें संविधान संशोधन के अनुक्रम में यूपी की गवर्नमेंट द्वारा भी उत्तर प्रदेश पंचायत विधि संशोधन विधेयक उन्नीस सौ चौरानवे पारित किया गया, जो कि बाईस अप्रैल उन्नीस सौ चौरानवे को लागू हुआ। इसके तहत प्रदेश में यानी उत्तर प्रदेश में पंचायती राज संस्थाओं में महिलाओं के लिए कुल स्थानों की एक तिहाई सीटें रिजर्व की गई। तो यहाँ पर आपका सही आंसर है ए वाला। छठवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन राज्यपाल की नियुक्ति करता है? केंद्रीय मंत्रिमंडल, उच्चतम न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश, लोकसभा के अध्यक्ष, भारत के राष्ट्रपति। भारतीय संविधान के अनुच्छेद 155 के तहत भारत के राष्ट्रपति के द्वारा राज्यपाल की नियुक्ति की जाती है और अनुच्छेद एक सौ छप्पन एक के तहत राज्यपाल जो है राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत पद धारण करता है। यानी यहाँ पर राज्यपाल का जो कार्यकाल है वो निश्चित नहीं है, बल्कि ये राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत अपने पद पर बना रहता है। तो यहाँ पर आपका सही आंसर होगा छठवें का डी वाला। सातवां प्रश्न है, संसद राज्य सूची के विषय के संबंध में कानून बना सकती है राष्ट्रपति की इच्छा से यदि राज्यसभा ऐसा संकल्प पारित करती है, किसी भी परिस्थिति में संबंधित राज्य के विधानमंडल से पूछकर। भारतीय संविधान के अनुच्छेद दो सौ उनचास के तहत यदि राज्यसभा उपस्थित और मत देने वाले दो तिहाई सदस्यों के बहुमत से ऐसा प्रस्ताव पारित करे कि संसद को राज्य सूची के किसी विषय पर कानून बनाना आवश्यक है जो कि राष्ट्रीय महत्व का विषय है, तो संसद राज्य सूची के विषय पर कानून बना सकती है। तो यहाँ पर आपका सही आंसर है बी वाला। इसके अतिरिक्त जो है संविधान के अनुच्छेद दो सौ पचास एक के तहत संसद जो है आपातकाल की स्थिति में राज्य सूची के विषयों पर कानून बना सकती है। अनुच्छेद दो सौ बावन के तहत यदि दो या दो से अधिक राज्य संसद के पास अनुरोध करें कि वो राज्य सूची पर कानून बनाए, तो उस स्थिति में संसद जो राज्य सूची पर कानून बना सकती है। आर्टिकल दो सौ तिरपन के तहत अगर मान लीजिए कोई अंतर्राष्ट्रीय समझौता है और उसका अनुपालन करवाना है, तो समझौते को ध्यान में रखते हुए संसद जो है राज्य सूची के विषयों पर कानून बना सकती है। तो ये कुछ अन्य अनुच्छेद हैं जिनके तहत संसद जो है राज्य सूची के विषयों पर कानून बना सकती है। आठवां प्रश्न है, मंत्रिपरिषद सामूहिक रूप से निम्न में से किसके प्रति उत्तरदायी है? प्रधानमंत्री के प्रति, राष्ट्रपति के प्रति, राज्यसभा के प्रति, लोकसभा के प्रति। देखिए, भारतीय संविधान के अनुच्छेद पचहत्तर तीन के अनुसार केंद्रीय मंत्रिपरिषद सामूहिक रूप से लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होती है। तो यहां पर आपका सही आंसर है डी वाला।
नौवां प्रश्न है, राज्य विधानसभा में कोई भी धन विधेयक पुनर्स्थापित नहीं किया जा सकता है बगैर संसद की संस्तुति के, राज्य के राज्यपाल की संस्तुति के, भारत के राष्ट्रपति की संस्तुति के, मंत्रियों की विशेष समिति की संस्तुति के। भारतीय संविधान के अनुच्छेद 207 एक के तहत अनुच्छेद एक सौ निन्यानवे एक के भाग ए से लेकर एफ तक के प्रावधानों वाला कोई भी धन विधेयक राज्य विधानसभा में बगैर संबंधित राज्य के राज्यपाल की संस्तुति के पुनर्स्थापित नहीं किया जा सकता है। यानी कहने का मतलब यह है कि धन विधेयक के लिए जो पुनर्स्थापित करना है उसके लिए जो संस्तुति लेनी होगी वो राज्य के राज्यपाल की लेनी होगी। तो यहाँ पर आपका सही आंसर होगा बी वाला। दसवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन भारत के उपराष्ट्रपति का निर्वाचन करता है? आपको यहाँ पर कूट की सहायता से सही उत्तर बताना है। लोकसभा के सदस्य, राज्यसभा के सदस्य, विधान परिषदों के सदस्य, विधानसभाओं के सदस्य। भारतीय संविधान के अनुच्छेद छियासठ एक के तहत भारत के उपराष्ट्रपति का निर्वाचन संसद के दोनों सदनों, जिसमें कि लोकसभा और राज्यसभा के सदस्य शामिल हैं, इनके द्वारा किया जाता है। और यह जो है आनुपातिक प्रतिनिधित्व प्रणाली के तहत एकल हस्तांतरणीय मत द्वारा किया जाता है। तो यहाँ पर आपका सही आंसर होगा यहाँ पर ए वाला। ग्यारहवां प्रश्न है, किस सदन के सदस्यों द्वारा बहुमत से अविश्वास प्रस्ताव पारित होने पर मंत्रिपरिषद को त्यागपत्र देना पड़ेगा? लोकसभा के, राज्यसभा के, दोनों सदनों के अलग अलग, दोनों सदनों की संयुक्त बैठक में। देखिए, जैसा कि भी मैंने आपको बताया था, संविधान के अनुच्छेद पचहत्तर तीन के तहत मंत्रिपरिषद जो है लोकसभा के प्रति सामूहिक रूप से उत्तरदायी होती है। तो लोकसभा के सदस्यों के द्वारा अगर बहुमत से विश्वास प्रस्ताव पारित कर दिया जाता है तो मंत्रिपरिषद को त्यागपत्र देना पड़ेगा। तो यहां पर आपका सही आंसर है ए वाला। बारहवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसके द्वारा भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक के पद का सृजन किया गया था? संसदीय अधिनियम द्वारा, संविधान द्वारा, मंत्रिमंडल के संकल्प द्वारा या उपरोक्त में से कोई नहीं। भारतीय संविधान के अनुच्छेद 148 के तहत भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक के पद का सृजन किया गया है, जिसकी नियुक्ति राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है। तो यहां पर आपका सही आंसर है बी वाला। तेरहवां प्रश्न है, भारत के मुख्य निर्वाचन आयुक्त की पदावधि क्या है? पांच वर्ष, राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत, छह वर्ष या पैंसठ वर्ष की आयु तक जो भी पहले हो, पांच वर्ष या पैंसठ वर्ष की आयु तक जो भी पहले हो। देखिए, जैसा कि आप लोग जानते हैं कि भारत के राष्ट्रपति के द्वारा मुख्य निर्वाचन आयुक्त और जो अन्य निर्वाचन आयुक्त हैं इनकी नियुक्ति की जाती है। इनका कार्यकाल छह वर्ष या पैंसठ वर्ष की आयु जो भी पहले हो तब तक होता है। तो यहाँ पर आपका सही आंसर है सी वाला।
चौदहवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसकी संस्तुति पर भारतीय संविधान में मूल कर्तव्य शामिल किया गया? बलवंत राय मेहता समिति की, आयंगर समिति की, स्वर्ण सिंह समिति की, ठक्कर समिति की। सरदार स्वर्ण सिंह समिति की अनुशंसा पर भारतीय संविधान में मूल कर्तव्यों को शामिल किया गया। इसके लिए बयालीसवां संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ छिहत्तर पारित किया गया, जिसके तहत संविधान के भाग चार में एक नया भाग ऐड किया गया और ये भाग चार का था। भाग चार का यहाँ पे ऐड करके संविधान के अनुच्छेद इक्यावन में एक नया अनुच्छेद इक्यावन ए ऐड किया गया और इसमें दस मूल कर्तव्यों को शामिल किया गया। बाद में सन दो हज़ार दो में छियासीवें संविधान संशोधन अधिनियम के जरिए एक मूल कर्तव्य और ऐड किया गया। तो ऐसे कुल मिलाकर अभी वर्तमान में ग्यारह मूल कर्तव्य हैं, जबकि मूल रूप से दस मूल कर्तव्य बयालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ छिहत्तर के तहत शामिल किए गए थे। तो यहाँ पर आपका सही आंसर है सी वाला। पंद्रहवां प्रश्न है, संविधान के अंतर्गत उच्चतम न्यायालय से विधि के प्रश्न पर राय लेने का अधिकार किसको है? राष्ट्रपति को, किसी भी हाई कोर्ट को, प्रधानमंत्री को, उपर्युक्त सभी को। देखिए, भारतीय संविधान के अनुच्छेद एक सौ इकतालीस के तहत उच्चतम न्यायालय से विधि के प्रश्न पर राय लेने का अधिकार केवल राष्ट्रपति को है। तो यहां पर आपका सही आंसर है ए वाला। सोलहवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन संवैधानिक प्राधिकरण है? आपको यहां पर कूट की सहायता से सही उत्तर का चयन करना है। राज्य निर्वाचन आयोग, राज्य वित्त आयोग, जिला पंचायत अधिकारी, राज्य निर्वाचन अधिकारी। देखिए, राज्य निर्वाचन आयोग और राज्य निर्वाचन आयुक्त की नियुक्ति जो है भारतीय संविधान के अनुच्छेद दो सौ सैंतालीस के के तहत की जाती है। यानी कहने का मतलब यह है कि भारतीय संविधान के दो सौ सैंतालीस के में राज्य निर्वाचन आयोग की स्थापना का प्रावधान है। वहीं राज्य वित्त आयोग की स्थापना के बारे में भारतीय संविधान के अनुच्छेद दो सौ सैंतालीस आई में प्रावधान किया गया है। जिला पंचायत के बारे में भारतीय संविधान का अनुच्छेद दो सौ सैंतालीस बी जो है इसमें प्रावधान किया गया है, यानी संविधान के अनुच्छेद दो सौ सैंतालीस बी में जिला पंचायत का प्रावधान है। वहीं जो राज्य निर्वाचन अधिकारी है ये संवैधानिक प्राधिकरण नहीं है। तो यहाँ पर आपका एक, दो और तीन, ये तीन यहाँ पर सही है। तो आपका सही आंसर होगा यहाँ पर बी वाला, केवल एक, दो और तीन। सत्रहवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन योजना आयोग तथा राज्य सरकारों के बीच समन्वयकर्ता का कार्य करता है? राष्ट्रीय एकीकरण परिषद, वित्त आयोग, राष्ट्रीय विकास परिषद, उपयुक्त में से कोई नहीं। देखिए, योजना आयोग और राज्य सरकारों के बीच राष्ट्रीय विकास परिषद जो है ये समन्वयकर्ता का कार्य करता था। हालांकि जैसा कि आप लोग जानते हैं, एक जनवरी 2015 को योजना आयोग को खत्म करके इसके स्थान पर नीति आयोग की स्थापना की गई है और योजना आयोग की तरह नीति आयोग के अध्यक्ष भी प्रधानमंत्री होते हैं। तो यहां पर आपका सही आंसर है सी वाला।
अठारहवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस वाद में उच्चतम न्यायालय ने धारणा प्रस्तुत की कि उद्देश्य का संविधान का भाग है? यूनियन ऑफ इंडिया बनाम डॉक्टर कोहली, बनारसी दास बनाम स्टेट ऑफ यूपी, बॉम्बई बनाम यूनियन ऑफ इंडिया, मलक सिंह बनाम स्टेट ऑफ पंजाब। देखिए, बॉम्बई बनाम यूनियन ऑफ इंडिया के मामले में सुप्रीम कोर्ट ने यह कहा कि उद्देश्य का यानी कि संविधान की जो प्रस्तावना है ये संविधान का अभिन्न अंग है। तो यहां पर आपका सही आंसर होगा सी वाला। उन्नीसवां प्रश्न है, निम्न में से किस राज्य में पंचायती राज्य का पंचायती राज का शुभारंभ सबसे पहले हुआ? उत्तर प्रदेश, बिहार, राजस्थान, गुजरात। देखिए, भारत में सबसे पहले 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को राजस्थान के नागौर में पंचायती राज व्यवस्था का शुभारंभ हुआ था। तो राजस्थान जो है पहला स्टेट है जहां पर पंचायती राज व्यवस्था का शुभारंभ हुआ था। तो यहां पर आपका सही आंसर है सी वाला। बीसवां प्रश्न है, उच्चतम न्यायालय में संविधान के निर्वचन से संबंधित मामले की सुनवाई करने के लिए न्यायाधीशों की संख्या कम से कम कितनी होनी चाहिए? दस, नौ, सात, पाँच। देखिए, उच्चतम न्यायालय में संविधान के निर्वचन से संबंधित मामले की सुनवाई करने के लिए न्यायाधीशों की संख्या जो है कम से कम पांच होनी चाहिए। इसे संविधान पीठ के रूप में अभिहित किया जाता है। तो यहां पर आपका सही आंसर होगा डी वाला। इक्कीसवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस वाद में उच्चतम न्यायालय ने यह धारणा व्यक्त की कि मूल अधिकार व्यक्ति को जैसा उसे सबसे अच्छा लगे उस तरह अपनी जिंदगी की रूपरेखा तैयार करने के लिए सक्षम बनाते हैं? इंदिरा गांधी बनाम राजनारायण, गोलकनाथ बनाम स्टेट ऑफ पंजाब, बैंकों के राष्ट्रीयकरण का मामला, अजहर बनाम म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन। गोलकनाथ बनाम स्टेट ऑफ पंजाब के बाद में उच्चतम न्यायालय ने यह धारणा प्रस्तुत की थी। तो यहां पर आपका सही आंसर होगा बी वाला। तो ये था हमारा आज का वीडियो। आई होप आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। आप लोग इस वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिए। तो आज के लिए इतना ही। Thanks for watching. जय हिंद।